नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, रिसेंटली एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग न्यूज़ सामने आई है, जिसकी वजह से india और France दोनों में ही काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन इसको लेके शुरू हो गया है। india में तो हालांकि उतना ज़्यादा ये नहीं कवर किया जा रहा है, लेकिन France में ये जो इशू है, ये जो बात है, ये कोर्ट तक पहुंच गई है। न्यूज़ तो ये हालांकि थोड़ी पुरानी है, लेकिन अब जाके इस पे इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दिया गया है France में, और इसीलिए ये जो चर्चा है ये दोबारा न्यूज़ में बनी हुई है। हुआ क्या है कि सबसे पहले तो आप लोग को बता दूं कि ये शख्स है sanjay bhandari, जो कि इस समय Fugitive यानी कि भगोड़ा डिक्लेयर किया जा चुका है india में। 2020 में ईडी ने इसके प्रेमाइज, इसके ऑफिस या फिर घर वगैरह जो भी होगा उस पर छापेमारी की थी मनी लॉन्ड्रिंग के केस में। उससे पहले ही ये भाग चुका था india से, इसीलिए इसको Fugitive डिक्लेयर कर दिया गया। और ये बताया जाता है कि कांग्रेस के बहुत ज्यादा खास था ये, एक तरीके से कांग्रेस पार्टी के जो दामाद जी थे रॉबर्ट वाड्रा, उनके बहुत ज्यादा क्लोज था ये। और इसके भागने के बाद से जो एक्स्ट्राडिक्शन है उसके लिए बात चल रही है यूके के साथ। हाल में ही क्या हुआ था कि ये जो लोअर कोर्ट था यूके का वहां चला गया था, वो लोअर कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया कि ठीक है इसको एक्स्ट्राडिक्ट कर देना चाहिए। और उसके बाद फिर इसी साल जनवरी में सुएला ब्रेवरमैन जो कि होम सेक्रेटरी हैं यूके की, उनने भी फाइनल जो ऑर्डर है वो दे दिया था इसके एक्स्ट्राडिक्शन का यूके से। लेकिन उसके बाद ये हाई कोर्ट चला जाता है यूके के, और वहां पर ये जो केस है ये अभी चल रहा है। लेकिन इसी के साथ साथ एक नया केस इसने किया है France के कोर्ट में, और ये केस किया गया है थेल्स कंपनी है एक France की, उसके अगेंस्ट में india से रिलेटेड एक ऑर्डर था उसके लिए। मैं बताता हूं आप लोग को हुआ क्या था कि दरअसल क्या था ना कि 1980s में जो पाकिस्तान था वो यूएसए से एफ सिक्सटीन खरीद रहा था, जो कि काफ़ी अच्छे aircraft थे, और यूएसए से उस समय india के रिलेशन तो उतने थे नहीं, क्योंकि कोल्ड वॉर का टाइम था, india जो था वो टिल्टेड था यूएसएसआर की ओर। इसीलिए इस चीज़ को देखते हुए india ने सोचा कि हमें भी अच्छे aircraft खरीदने की ज़रूरत है, और उस टाइम पे जो सबसे ज़्यादा सूटेबल और जो अवेलेबल टू एक्सपोर्ट था किसी कंट्री से वो था mirage 2000 aircraft France का। France की कंपनी डसॉल्ट जो है वो इस रफाल को बनाती थी, और आप लोगों को पता होगा कि अभी जो india ने रफाल खरीदा है वो, वो भी डसॉल्ट द्वारा ही बनाया जाता है। France का जो गवर्नमेंट है उसके स्टेक से डसॉल्ट में, उससे india काफ़ी टाइम से हथियार खरीदता आ रहा है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग ने देखा 1982 में पहली बार 36 डसॉल्ट aircraft का, डसॉल्ट mirage aircraft का ऑर्डर दिया गया india की तरफ से। ये 36 aircraft सिंगल सीटर थे और इसके अलावा चार और mirage aircraft का ऑर्डर दिया गया जो कि डबल सीटर थे। तो टोटल 40 aircraft ऑर्डर दिए गए 1982 में india की तरफ से France को। ये aircraft फिर india को मिलते हैं। india पहली फॉरेन कंट्री बनती है जो कि इस mirage 2000 को इस्तेमाल करती है France के अलावा। india में इसका नाम रखा जाता है वज्र। फिर 1999 में कारगिल वॉर हो गया, या फिर उसके बाद 2001 2002 में जो india पाकिस्तान के बीच में स्टैंड ऑफ हुआ था वो हो गया, या फिर हाल की ही अगर आप लोग बात करो तो 2019 में india ने जो सर्जिकल स्ट्राइक किया था पाकिस्तान में, उन सब में mirage 2000 जो है उसने इंडियन के, india के militrary का india की airforce का साथ दिया था, यानी कि इसी aircraft का इस्तेमाल सर्जिकल स्ट्राइक में भी किया गया था लैंड फोर्सेस को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। तो बहुत टाइम से ये जो aircraft है ये इंडियन airforce में है और इंडियन airforce की जो कैपेबिलिटीज है उसको एनहांस कर रहा है। इस समय india के पास 50 mirage 2000 aircraft है, जो कि ओवर टाइम india खरीदता रहा है France से उसके बाद भी। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया 1982 में ये ऑर्डर दिया गया था। उसके बाद होता क्या है कि 2011 आते आते तक ये aircraft थोड़े पुराने हो जाते हैं और इनको फिर modernise अपग्रेड करने की ज़रूरत पड़ती है india को। ये अपग्रेडेशन का जो ऑर्डर या डील आप लोग कह लो, ये भी दिया जाता है डसॉल्ट को, दूसरे को भी ये दिया जा सकता था लेकिन डसॉल्ट को ही दिया जाता है और ये 2.5 बिलियन का पूरा contract होता है जो india से दिया जाता है डसॉल्ट को। इसमें sanjay bhandari ने केस किया है कोर्ट में। sanjay bhandari का ये कहना है कि मैं इस ऑर्डर के लिए एज अ इंटरमीडिएटर था, जिसको असाइन किया गया था consultancy fees of 20 million euro पे। उसके बाद मैंने ही जो india का defense मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स है उनसे बात कराई थी डसॉल्ट वालों की या फिर थेल्स वालों की, लेकिन उसके बाद जो मेरी पेमेंट है वो पूरी मेरे को दी नहीं गई, सिर्फ 9 मिलियन यूरो ही पे किए गए हैं अब तक। अब ये हो सकता है सुन के आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अजीब लगा होगा कि ये sanjay bhandari ना तो कोई गवर्नमेंट में ऑफिशियल है india के, ना ही इस कंपनी से इसका कोई लेना देना है, और इस तरीके के डील में, इस तरीके के चीज़ों में ये कौन सी कंसल्टेंसी होती है जिसके लिए 20 मिलियन यूरो पे किया जाता है। यही चीज़ देखते हुए France की कोर्ट ने अभी ये जो पेमेंट का इशू है इसको तो किनारे कर दिया है, लेकिन इसलिए केस चल रहा है कि क्या ये जो ऑर्डर था पूरा इसमें किसी तरीके का corruption इन्वॉल्व था, यानी कि ये जो कंसल्टेंसी कहा जा रहा है ये एक तरीके से कोवर्ट corruption है, इनडायरेक्ट corruption है। इसी को लेके पूरा केस जो है वो शुरू किया गया है France की कोर्ट में, और अभी जैसा कि मैंने आप लोग को बताया इस पे प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन जो है वो भी शुरू की जा चुकी है। जो कंसल्टेंसी कहा जा रहा है कहीं ये ब्राइब तो नहीं, ये चेक करने के लिए कोर्ट ने इस पर इन्वेस्टिगेशन बिठा दिया। नाउ अब हो सकता है आप लोग को यहाँ पर मन में कंफ्यूजन होगा कि डसॉल्ट ये aircraft बनाता है, डसॉल्ट को ये दिया गया था contract, थेल्स का इसमें नाम कहाँ से आ गया, थेल्स कौन सी कंपनी है? दरअसल क्या है ना कि देखो ये थेल्स एक अलग कंपनी है जिसके अंदर डसॉल्ट जो है वो भी एक बड़ा स्टॉक होल्डर है, और जो भी आइटम्स जो भी इक्विपमेंट्स कह लो इस मॉडर्नाइजेशन में लगने थे वो बनाना था इसको थेल्स को ही, इसीलिए ये contract में लगा हुआ था कि ये contract हम लोग को मिल जाए, और इसी की मदद की sanjay bhandari ने, जिसके बारे में जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि अब उसने ये केस किया है। अब इस चीज़ को अगर आप लोग india के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो सबसे पहले तो ये sanjay bhandari जो है ये कोई ना ही ऑफिशियल था इंडियन गवर्नमेंट का, ना ही कुछ भी इसका कंपनी से रिलेशन था, लेकिन आखिर कैसे ये ये क्लेम कर पा रहा है कि मैंने ये जो डील है ये कराई थी। तो इस ये चीज़ corruption को उजागर करता है कि क्या sanjay bhandari जो है इसका इतनी पहुंच थी defense मिनिस्ट्री में, क्या इसने भी आगे पैसा दिया था इस डील को कराने के लिए। और आप लोग को बता दूं कि रॉबर्ट वाड्रा का बहुत ज़्यादा क्लोज बताया जाता है ये।
तो इसीलिए corruption का इशू एक बार फिर इसकी वजह से उठ रहा है। उसके अलावा ये जो पूरा मॉडर्नाइजेशन का डील था, इसका जो कॉस्ट था इंडियन रुपये में अगर आप लोग देखो तो ये पड़ा था 167 करोड़ पर aircraft का। और वही 1982 में जब ये mirage 2000 खरीदे गए थे, तब जो इन aircraft की कॉस्ट पड़ी थी वो पड़ी थी 133 करोड़ पर aircraft की। तो आप लोग खुद ही सोचो कि जितना इसको बनाने में जिसका जितना पूरा aircraft खरीदने का कॉस्ट पड़ा, उससे ज़्यादा कॉस्ट पड़ी है इसको modernise कराने का। अब यहाँ पर ये कहा जा सकता है कि हो सकता है नए इक्विपमेंट्स इसमें लगाए हो, नई फैसिलिटीज़ इसमें ऐड की गई हो, ज़्यादा इसको अपग्रेड किया गया हो, जो जाहिर सी बात है इंडियन गवर्नमेंट नहीं बता सकती क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी का इशू है। लेकिन उसके बाद भी ये जो फिगर है ये बहुत ही ज़्यादा अनजस्टिशिएबल है। ये बिल्कुल उसी तरीके से है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो दो रुपये उस समय खर्चा कर रही थी कोई चीज़ खरीदने को, aircraft खरीदने को इस केस में, तो सिर्फ एक रुपये का वो aircraft खरीदी थी, बाकी सब जा रहा था corruption में। क्योंकि आप लोग देखो ना, ये 133 करोड़ का इन लोग ने aircraft खरीदा और फिर इसको मॉडर्नाइजेशन के बाद इसका जो कॉस्ट हम लोग इंक्लूड कर ले तो ये ठीक डबल कॉस्ट हो गया, डबल से भी ज़्यादा कॉस्ट हो गया इस aircraft का। तो ये सब चीज़ें हैं। और ये जो sanjay bhandari है इसका एक्स्ट्राडिक्शन का, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, केस चल रहा है, बहुत जल्दी इसको लेके आया भी जाएगा india में, मैं श्योर हूँ, छोड़ने नहीं वाले इसको इंडियन गवर्नमेंट जो है। ये इसी चीज़ का इल्ज़ाम भी लगा था इंडियन गवर्नमेंट पे कि मैं फिर जो अपोजिशन पार्टी है उसका क्लोज रिलेशन था उसके साथ मेरा, इसीलिए मेरे को टारगेट किया जा रहा है, स्केप गोट बनाया जा रहा है, कोई भी money laundering मैंने नहीं किया। तो ये है गाइस पूरा इशू, ये है पूरी चीज़ें। I hope आप लोग को भी शौक लगा होगा इस चीज़ पे, क्योंकि ये सब न्यूज़ जो है ये तब आ रही है जब india और india ने ऑलरेडी रफाल खरीदा है France से और अभी और रफाल खरीदने की बात चल रही है France से। इसके अलावा और भी वेपन्स जो है वो खरीदने की या फिर टेक्नोलॉजी जो है France से वो ट्रांसफ़र किए जाने की बात चल रही है। हाल ही में सरस aircraft जो है उसको इसकी इंजन सप्लाई करने की बात की गई है France से। तो ऐसे में जब France दूसरा सबसे बड़ा सप्लायर हो india का और उसके साथ जो भी डील हो उसमें इस तरह की corruption की बातें सामने आया है। अब कितना सच है उसमें कितना गलत ये तो हम लोग नहीं बता सकते, लेकिन एक डाउट जो है इसके वजह से india में corruption पे वो और भी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का एक corruption इंडेक्स होता है, जिसमें अगर आप लोग देखोगे ना तो 180 कंट्रीज में india की जो रैंकिंग है वो है अराउंड 85 की 2022 में। तो ये चीज़ पिछले कुछ टाइम से सुधार तो हुआ है, corruption का थोड़ा कम तो हुआ है, लेकिन इस तरह की, की चीज़ से जाहिर सी बात है इंडियन गवर्नमेंट पे से जो लोगों का भरोसा है वो और भी ज़्यादा कम होता है। तो ये थे मेरे व्यूज़, बाकी आप अब भी अपने व्यूज़ बताइएगा इस video के कमेंट में। और इस video को मैं यहाँ पर करूँगा ख़त्म। I hope video आपको अच्छा लगा होगा, इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.